अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पर वेलकम कहती हूँ। आज जो हम शॉर्ट स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है the new constitution, जिसको Saadat Hasan Manto ने लिखा है। ये मंटो का बहुत ही रिमार्केबल वर्क है। बेसिकली तो ये लिखा उर्दू लैंग्वेज में गया है, जिसका नाम है नया कानून। इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है। ये जो स्टोरी है, इस स्टोरी को पढ़ने के लिए हम लोगों को इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम लोगों को हिस्टोरिकल बैकग्राउंड नहीं पता होगा तो हम लोग स्टोरी को अंडरस्टैंड नहीं कर सकते। तो बेसिकली ये स्टोरी कॉलोनियलिज्म के कॉन्टेक्स्ट में लिखी गई हुई है। कॉलोनियलिज्म कहते किसे हैं? कॉलोनियलिज्म कहते हैं जब एक स्ट्रॉन्गर नेशन वीकर नेशन के ऊपर आकर रूल ओवर कर ले, अपनी हुकूमत कायम कर ले, तो ऐसे ड्यूरेशन को हम लोग कॉलोनियल टाइम पीरियड कहते हैं। जिसने आके हुकूमत कायम की उनको हम कॉलोनाइजर कहते हैं, और जिनके ऊपर हुकूमत कायम की उनको कॉलोनाइज्ड कहते हैं। पर्पस क्या है? बेसिकली इसके दो पर्पस हैं, एक है वाइट मैन के अकॉर्डिंग और एक है ब्लैक मैन के अकॉर्डिंग। वाइट मैन कहते हैं कि blacks are the uncivilized people and it is duty of the white man to civilize them, कि जो ब्लैक्स हैं वो अनसिविलाइज्ड हैं, उनको खाना पीना कुछ नहीं आता, उनका कल्चर जो है वो अच्छा नहीं है, तो उनको प्रोग्रेस करने के लिए ना हमारी ज़रूरत है, तो हम जो है ना उनको सिविलाइज करने के लिए आए हैं। इसी नेम पे जो है ना वो कॉलोनियलिज्म का नाम लेकर आके अपनी कॉलोनीज बनाते हैं वीकर नेशन में। लेकिन ब्लैक मैन ने क्या कहा? ब्लैक मैन ने कहा कि नहीं, कॉलोनियलिज्म जो है वो एक्चुअली में एक्ट ऑफ लूटिंग है, एक्ट ऑफ एक्सप्लॉइटिंग है। In the name of civilization वो एक्चुअली में लूटिंग करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं। तो दिस इज कॉलोनियलिज्म। और अब हुआ क्या था इस नॉवल का बैकग्राउंड मैं आपको बताऊं कि, सॉरी मैंने नॉवल बोला, शॉर्ट स्टोरी का बैकग्राउंड आपको बताऊं कि ऐसा हुआ था कि सब कॉन्टिनेंट जब इंडिया और पाकिस्तान अलग-अलग नहीं हुए थे, पार्टीशन नहीं हुई थी, हिंदू मुस्लिम सिख सब इकट्ठे रह रहे थे, उस ड्यूरेशन पे अब अंग्रेज हैं, वाइट मैन, वाइट मैन आ गए इंडिया में, मीन्स टू से सब कॉन्टिनेंट में आ गए और आकर उन्होंने अपनी हुकूमत शुरू कर ली वहां पे। क्या कहकर कि इंडिया जो है वहां पे रिसोर्सेज कम है, एजुकेशन अदारे कम हैं, वहां पे ट्रेडिंग के लिए जो सोर्सेज हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं, हालात बहुत ख़राब हैं, ठीक है, बहुत अनसिविलाइज्ड हैं, बारबेरिक एटीट्यूड है इनका, तो हम यहाँ पे इंडिया को तरक्की देने के लिए आए हैं, हम यहाँ पे जो है ना सब कॉन्टिनेंट उसको प्रोग्रेस करवाने के लिए आए हैं। ये कहकर आके उन्होंने अपनी हुकूमत शुरू कर ली। कहते नहीं है वो सुर्ख बाग दिखाना, उनको सुर्ख बाग दिखा दिए। और फिर वहां पे आकर ब्रिटिशर्स ने क्या किया, उनको एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया। और फिर हर इंडियन की ख्वाहिश थी कि ये जो ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म है ये ख़त्म हो जाए।
ठीक है, समझ लग गई? तो इसी कॉन्टेक्स्ट में ये जो हमारी शॉर्ट स्टोरी है वो लिखी गई है, जिसके अंदर हमारे पास उस्ताद मंगू नाम का एक कैरेक्टर होगा और वो स्ट्रांगली नफरत करता है ब्रिटिशर्स से, क्योंकि वो कॉलोनियलिज्म वहां पे कायम करके बैठे हुए हैं। और अब इस स्टोरी के अंदर जो प्रोटैगोनिस्ट है, जो मेन कैरेक्टर है, जिसका नाम है उस्ताद मंगू, उस्ताद मंगू जो है ये एक टाइप कैरेक्टर दिखाया गया है। टाइप कैरेक्टर किसे कहते हैं? टाइप कैरेक्टर ऐसा कैरेक्टर होता है जो कि जितने भी लोग होते हैं एक प्लेस के अंदर उन सब कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। मीन्स टू से ना सिर्फ एक इंडियन बल्कि सारे के सारे इंडियन को वो रिप्रेजेंट कर रहा होता है। तो ये था थोड़ा सा फाउंडेशनल स्टडी। अब स्टार्ट करते हैं हम अपनी समरी को। अब इस स्टोरी के अंदर हमारे पास जो करेक्टर आ रहे हैं वो है एक उस्ताद मंगू का, जो कि एक तांगा चलाता है, एक गोरा सोल्जर, एक नत्थू और दीनू, ये चार करेक्टर हमारे पास आ रहे हैं मेन। ठीक है, उस्ताद मंगू कौन है? मैंने बताया ये तांगा ड्राइवर है। गोरा सोल्जर बेसिकली एक वाइल्ड सोल, वाइट सोल्जर है। इसको गोरा क्यों लिखा गया? ये एक पोस्ट कॉलोनियल एटीट्यूड दिखाया गया है राइटिंग के अंदर। और दूसरा ट्रांसलेटर ने इन वर्ड्स को एज इट इज, जैसा कि गोरा सोल्जर, नत्थू, दीनू, उस्ताद, एज इट इज इसीलिए यूज किया ताकि जो स्टोरी का इम्पैक्ट था उसमें फ्लो रहे। क्योंकि अगर इसको हम लोग टीचर मंगू कर देते या वाइट सोल्जर कर देते तो स्टोरी की जो तासीर थी, जो स्टोरी का इम्पैक्ट था वो वैसे का वैसा नहीं रहना था। तो स्टोरी को रियलिस्टिक लुक देने के लिए राइटर ने ये वर्ड्स यूज किए हैं। अब जब स्टोरी स्टार्ट होती है ना, तो स्टोरी की स्टार्टिंग मंगू से ही होती है और बताया गया है कि मंगू जो है अपने एरिया का सबसे ही ज़्यादा अक्लमंद इंसान, ज़हीन, इंटेलिजेंट इंसान माना जाता है, जबकि उसकी पढ़ाई क्या है, स्टडी क्या है, ज़ीरो है। वो कभी स्कूल गया ही नहीं। वो एक तांगा ड्राइवर है, वो एक तोंगा चलाता है, तांगा चलाता है। और जब वो तांगा चलाता है ना तो वहाँ पे जो लोग बातें कर रहे होते हैं और ये लोगों से बातें कर रहा होता है, इन्हीं बातों से इसकी ज़हानत में इजाफा होता जाता है। एक दिन मंगू तांगा चला रहा था तो जो इसकी सवारी थी आपस में बातें कर रही थी कि स्पेन में जंग छिड़ जानी है। तो ये स्पेन में जंग छिड़ने की अफवाह इसने सुन ली और सुनने के बाद इसने लोगों को बता दिया जी कि स्पेन में जंग छिड़ने वाली है। और इसके बाद स्पेन में वॉर शुरू हुई तो फिर लोगों ने बड़े इसके चर्चे किए, वाह वाह मंगू साहब को तो बहुत कुछ पता है, मंगू उस्ताद साहब के पास तो बड़ा ही इल्म है, बहुत नॉलेज है इनके पास। अब जिस दौरान मंगू हिंदुस्तान में रह रहा था उस दौरान मैंने आपको बताया कि कॉलोनियल टाइम पीरियड का टाइम था, वक्त था।
अब जब कॉलोनियलिज्म टाइम उस टाइम पे थी उस जगह पे, तो वहाँ पे ब्रिटिशर्स रह रहे थे जिन्होंने आके अपना कॉलोनियल रूल ओवर किया हुआ था हर एक के ऊपर, कॉलोनाइज्ड बनाया हुआ था हर एक को। तो इसी बुनियाद पे ना मंगू को अंग्रेज़ों से बड़ी नफरत थी, बड़ा उनको नापसंद करता था और उनको बड़े मुख्तलिफ नामों से बुलाया करता था। कभी उनको मंकीज का कहता था, कभी लीपर्स, कभी डिकेइंग कार्कसेस कहा करता था, कभी वाइट माइस कहता था कि ये रेड रिंकल्ड वाले फेसेस देख कर ना मुझे वो डेड बॉडी याद आ जाती है जिनका जो जिस्म होता है ना वो बिल्कुल खुश्क हुआ होता है, सड़ गया होता है। और बहुत दफ़ा इसकी लड़ाई हो जाती थी गोरों से। और एक दफ़ा तो ऐसे होता था कि गोरे से लड़ने के बाद आने लड़ के आने के बाद ना गुस्से से कहता था कि करने क्या आए थे और आकर हमारे सर पे चढ़ के बैठ गए हैं, इस तरह रोब झाड़ते तरह कि हम लोग इनके नौकर होते हैं। अब क्या हुआ, एक दिन ना उस्ताद मंगू अपने तांगे पे जा रहा था, वकील थे इसके पास बैठे हुए तांगे पे। अब वो वकील जो आपस में बात कर रहे थे और बात क्या कर रहे थे, वो कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहे थे, आइन की बात कर रहे थे। वकील कहता है कि ना सुना है यकम अप्रैल 1945 को, सॉरी 1935 को एक नया कानून पास किया जाएगा, एक नया कॉन्स्टिट्यूशन पास किया जाएगा जिसके अकॉर्डिंग इंडिया जो है वो आज़ाद हो जाएगा। अच्छा, ये मुसाफिर बैठे हुए थे और ये मुसाफिर ने कहाँ जाना था? ये मुसाफिर ने जाना था कचहरी में, ठीक है, कोर्ट में जाना था। और ये गुफ्तगू दो मुसाफिरों की थी, वकीलों की नहीं थी। जब एक मुसाफिर ने दूसरे से पूछा क्या वाकई ऐसा हो जाएगा, तब दूसरे मुसाफिर ने कहा था कि हम सुबह जाके वकील से बात कर लेंगे। अब जी ये खबर सुन ली उस्ताद मंगू ने, उनकी तो खुशी खत्म ना हो, इतना वो खुश हुआ कि वाओ, यकम अप्रैल 1935 को एक लॉ पास हो जाएगा और उस लॉ से क्या होगा जी, उस लॉ से ये होगा कि इंडिया सेपरेट हो जाएगा, ब्रिटिशर्स वापस चले जाएंगे, हम लोगों को हमारे राइट्स, हमारी आज़ादी वापस मिल जाएगी। अब उस्ताद मंगू ने जब ये खबर सुनी, अब उसने पूरी बात तो सुनी नहीं, आधी बात सुन ली और ये खुशी से हर जगह बता रहा था। ये नत्थू के पास गया, ये दीनू के पास गया, वहां जाके इसने इस खबर को बताया और ये बेसब्री से यकम अप्रैल का इंतजार कर रहा था। अब जब यकम अप्रैल आ गया तब ये अपने तोंगा पे बैठा और अपना टांगा लेकर लाहौर की सड़कों पे निकल पड़ा। देख रहा था कि लाहौर की सड़कों में तो कोई भी तब्दीली नहीं आ रही, लोग वैसे ही अपना सारा काम कंटिन्यू रख रहे जैसे उन्होंने अपने डेली बेसिस से कंटिन्यू रखा हुआ था। थोड़ा बहुत हैरान होता है। खैर दीनू की शॉप पे जाता है, वहां से लस्सी पीता है, फिर आगे निकलता है, कोई भी चेंज नहीं था। और ये देख कर ना बड़ा अपसेट भी होता है, थोड़ा बहुत परेशान भी होता है कि चेंज क्यों नहीं आया अभी तक सोसाइटी के अंदर, शायद अभी तक कोई लॉ पास नहीं किया गया, शायद अभी तक कोई फैसला किया नहीं गया। फिर ये एक सवारी को उतारने के लिए कैंटोनमेंट में गया, लाहौर कैंट एरिया में गया। जब इसने वापस सवारी उतारी ना।
तो अपने टांगा की ना बैक सीट पे बैठ के इसने स्मोकिंग करना शुरू कर दी। सिक्का, वो उसका जो सिगरेट होता है ना, वो लगाना शुरू कर दिया अपना। अब इसको इंतज़ार था कि जल्दी से जल्दी न्यू कॉन्स्टिट्यूशन आ जाए, वो पास हो जाए और उसके बाद जो है ना ये इनकी गुलामियों से निकल के बाहर हो जाए। इसी दौरान इसने एक गोरा सोल्जर को देखा, ठीक है? और ये वही गोरा सोल्जर था जिसने पहले उसको बहुत दफ़ा इंसल्ट किया था, पब्लिकली इंसल्ट किया था और तब उसको उस्ताद मंगू कुछ भी नहीं कह सका था क्योंकि इनका राज चल रहा था। राज का वर्ड बार बार यूज़ किया राइटर ने अपनी राइटिंग के अंदर। बहरहाल तब इनका राज चल रहा था, इसलिए इसने उसके साथ कोई भी बुरा सलूक नहीं किया था मंगू ने। लेकिन मंगू अकेले बैठ के उनको कोसता रहता था, उनको बददुआएं देता रहता था। अब जब मंगू ने देखा गोरा सोल्जर को तो कहता है अब ये वक्त आ गया बदले का, अब जो मैं हूं ना इनसे बदला लूंगा, क्योंकि ये टाइम किसका है, रिवेंज का है। क्यों? क्योंकि अब नया कॉन्स्टिट्यूशन आ जाएगा और अब क्या होगा, अब इंडियन राज होगा और इनका राज खत्म हो जाएगा। अब गोरा से पूछता है कि मुझे डांसिंग गर्ल की जगह जगह पे जाना है, तुम मुझसे कितने पैसे लोगे? तो ये कहता है मैं तुमसे पांच रुपीस लूंगा, फाइव रुपीस। गोरा कहता है इतने पैसे तो नहीं मैं तुम्हें दूंगा, तुम तो बहुत पैसे मांग रहे हो। तब तो एक रुपये में, इससे भी थोड़े रुपए में वहां पे उस जगह पे ले जाया जाता था। बहरहाल गोरे को गुस्सा आता है, कहता तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर, तुम मेरे साथ गलत कर रहे हो। लेकिन ये नवाब उस्ताद मंगू साहब उस गोरे से फिर रूड बिहेवियर करते हैं और उसके बाद वो गोरे को मारना शुरू कर देते हैं। गोरा हैरान होता है कि ये क्या हो रहा है, आज तक तो किसी इंडियन की हिम्मत नहीं है कि वो गोरे से बदतमीजी करे या गोरे के ऊपर हाथ उठाए, क्योंकि जब से गोरे यहाँ पे आए थे, वाइट मैन जब से यहाँ पे आए थे, तब से सबके सब इंडियंस इन गोरों को देखकर दीवार के साथ लग जाते थे, इनसे इतना खौफ खाते थे और उस्ताद मंगू इसके ऊपर हाथ उठा रहा है। बहरहाल गोरा जो है वो मदद के लिए चीखें मारना शुरू कर देता है। फिर उस्ताद मंगू जो है उसको अरेस्ट कर लिया जाता है और उसको पुलिस जब ले जाती है और ले जाकर उसको लॉक्ड अप कर देती है। जब पुलिस उसको जेल में बंद कर देती है तो वो जोर जोर से चिल्ला रहा होता है, the new constitution, the new constitution, बार बार बोलता है ऊंची ऊंची, लेकिन इसकी बात कोई भी नहीं सुनता। फिर फाइनली जो एक पुलिस ऑफिसर होता है, ऑफिसर आकर कहता है what new constitution, it is the same old constitution you fool, कि तुम क्या बकवास कर रहे हो, क्या बक रहे हो, नया कानून नया कानून, ये वही पुराना कानून है पागल। और इसको हवालात में बंद कर देता है और यहाँ पे इस स्टोरी की एंडिंग भी हो जाती है। अब यहाँ पे जो मंगू था, मंगू बेसिकली रिप्रेजेंट करता है सबके सब इंडियंस को। और यहाँ पे ये भी बताया गया है कि little knowledge is dangerous thing, कि थोड़ा सा नॉलेज हो आपके पास और उसी नॉलेज को आप लेकर चल पड़ो तो ये बहुत डेंजरस होता है। तो आई होप कि आपको ये स्टोरी क्लियर हो चुकी होगी। दुआओं में खास याद रखिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट Lecture में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।